कड़बंदन की सरकार के तुवारा सत्ता में आने के साथ ही सो दिन के सेवा, सुरक्षा और सुसासन के प्रति समर्पित कारेकाल की इस पहली प्रेश्वारता में अपने बरिष्ट सहीयोग्यों की ओर से आप सब का मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ उत्तरप्रदेश की जनता जनारदन ने आधनिय प्रधान मंत्री सी नरेंद्र मोदी जी के नेत्रुत्तों में उनके मार्ग दरसन में अभी हाली में प्रदीस में संपन्वे बिधानसभा चुनाओं में भारती जनता पार्टी कडवंदन को प्रचंड बहमत दे करके जिस उद्देशे से अपना असरिबात दिया था जीत कव शिल्सला जन विश्वास का प्रती तो था ही वो निरंतर नित नए प्रतिमान अस्थापित कर रहा है विधानसभा चुनाओं के बाद उत्तर प्रदेश विधान परिशत की अस्थाने प्राधिकरी के 36 सीटों पर चुनाओं संपन हुए इन 36 में से 33 सीट भारती जनता पार्टी ने और तीन सीटे निर्दलियों ने जीते समाजवादी पार्टी बहुचन समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस जीरों पर रही यही नहीं विधान परिशत कठन के पसाद 87 वर्ष के बाद पहली बार उत्तर प्रदेश विधान मंदल का उच्छ सदन कॉंग्रेस बिहीन भी हो गया है कॉंग्रेस मुक्त उच्छ सदन उत्तर प्रदेश के अंदर हुआ है पिधान परिशत के स्थाने प्राधिकरी चुनाओं के साथ प्रदेश के अंदर दो महत्वपूर्ण लोकसभा के उप्रदेश के संपन्न हुए है एक पूरुवे उत्तर प्रदेश में आजमगड में और एक पस्यमे उत्तर प्रदेश के रामपूर में दोनों सीटें 2019 के लोकसभा चुनाओं में समाजबादी पार्टी ने जीती थी इस उप्चनाओं में जन्ता जनार्दन का असरिवाद भारती जन्ता पार्टी को प्राप्त हुआ यह भी प्रदानमंत्री मोदी जी की नीतियों की प्रति और सरकार की सक्रियता और बहतर समन्वे का एक प्रणाम है कि जन्ता जनार्दन का असरिवाद फिरसे भारती जन्ता पार्टी कड़वंदन के प्रतियासियों को प्राप्त हुआ और दोनों सीटों पर भी भारती जन्ता पार्टी के प्रतियासि बिजई हुए 25 मार्च 2022 को हमारी सरकार ने प्रदेश के अंदर सपद घंड किया उत्तर प्रदेश के इत्यास में 37 वर्सों के बाद या उसर आया था जब कोई सरकार अपना पांच वर्स का कारेकाल पूरा करे और पांच वर्स के अपने कारेकाल के उपरांते फिर से प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाए पहली बार उत्तर प्रदेश के इत्यास में किसी मुख्यमंत्री ने अपना कारेकाल पूरा किया और प्रचंड बहुमत के साथ फिर से सरकार बनार बनाने के साथ ही सरकार को सफलता पुर्वक संचालन करने के अपने सौध दिन के अपने इस कारेकाल की उपलब्धियों के साथ जो कहा सोकिया के इस अपने प्रंप्रागत अभियान को लेकर के फिर से मैं आपके बीच में यहां पुरुपस्तित हुआ हूँ हम सब जानते हैं कि उत्तरप्रदेश देश की सब आबादी के दिस से सबसे बड़ा राज्य है और प्रधानमंत्री जी बार बार इस बात को कहते हैं कि उत्तरप्रदेश में संभावना है एक potential है कि उत्तरप्रदेश भारत की अर्थविवस्ता का ग्रोथ हिंजन बनने की सामर्थे रखता है उस सामर्थे को सजोने का कारे और उसको देश और दुनिया के सामने प्रस्तुत करने का कारे उसके आधार सिला 2017 से मार्च 2022 के बीच में हमारी सरकार ने किया अब दूसरा कारे काल जो हमें उत्तरप्रदेश की चंता जनारदन ने दिया है इस दूसरे कारे काल में एक नई उडान के साथ हम सब अपनी याद्रा को आगे बढ़ा रहे है आध़ने प्रधानमंत्रीची ने देश के ले जो लक्से निर्धारित किया है कि भारत की अर्थविवस्ता फाइब ट्रिलियन डॉलर की होगी तो स्वाभाई ग्रुप से उत्तर प्रदेश की भूमिका इसमें महत्तुपूर्ण हो जाती है और उत्तर प्रदेश ने आते ही हमारे मंत्री मंडल ने सबसे पहला कारे वे दस सेक्टर चुने जिन पर हम विवस्तित कारे योजना बना करके उत्तर प्रदेश की अर्थविवस्ता के उस प्रजेंटेशन को वन टिलियन डॉलर तक पहुचाने कि इस कारे योजना को मागे बढ़ा सके यह पहली बार हुआ है कि दस सेक्टर के प्रजेंटेशन में सभी हमारे सयोगी मंत्री गण मौजूद थे उनके मारक दर्शन में उनके विभागों ने उसका प्रजेंटेशन स्वयम बनाया उसका ध्यन किया फिर उसका मंत्री मंडल के सामने प्रस्तुति करन हुआ उस पे चर्चा हुई और फिर उसकी ठोस कार योजना बना करके हर एक सेक्टर के लिए एक सीनियर अधिकारी को जिम्मेदारी दे करके उस सेक्टर की उन संभावनाओं को जोत्तर प्रदेश को आगामी पांच वर्स के अंदर वन टीलियन डॉलर की एकॉनोमी के समकक्स पहुचाने में योगदान दे सकेगा वह कारिकरम भी हम लोगों ने सफलता पुरुवक प्रदेश के अंदर आगे बढ़ाया मुझे प्रसंता है कि सरकार जनता के द्वार इस कारिकरम को मेरे स्योगी मंदल के मेरे सभी स्योगी मंद्रियों ने 18 समों के साथ जोड़ करके अलग-अलग समू मंत्री समू को अठारा मंत्री समू ने अठारा कमिस्टनरी को केंदर में रख करके 72-72 घंटे के लिए एक-एक कमिस्टनरी में कैम्प किया जन्पदस्तर पर कए गाउं में गए नगर में गए अलग-अलग संगठनों, संस्थाओं के साथ बैठेके भी संपन्न की जन्ता चौपाल के कारेकरम भी आयुजित किये पिकास कारें के बहुतिक सर्वेक्षन भी किये और उन कारेकरमों को आगे बढ़ाने का कारे किया जो जन्ता के मन में एक निया विश्वास बैदा कर सके मंत्री समू ने अब तक हर मंत्री समू दो-दो कमिस्नरी कवर कर चुके हैं और सफलता पुरवक इन कारेकरमों को एक नई गती उनके मार्क दरसन में नकेवल अपने विभा के कारे को बलकी जमिनी धरातल पर जाकर के देखकर के सासन की सभी प्रकार की योजनों को प्रवहावी डंसे क्रियानमिन का कारेकरम भी आद्प्रदेश के अंदर सफलता पुरवक आगे बढ़ने का कारे हो रहा है वितनों यह जो कारेकरम है जो उत्तरप्रदेश की अर्थविवस्ता को एक नई कती देने के लिए एक टीम वर्क प्रदेश के अंदर देखने को मिला है इस टीम वर्क ने अपने पिछले कारेकाल में बहुत सारी उपलब्धियां हासिल की थी और आज उत्तरप्रदेश को देश की सबसे बड़ी अर्थविवस्ता की रुप में स्थापित करने के इस लक्षय को आगे बढ़ाते हुए हम लोगोंने अगले पांच वर्से की जो कारे उसना तयार की है इसमें सौ दिन के जो लक्षय तै किये गए थे उन लक्षयों को सफलता प्रुवक आगे बढ़ाने का कारे भी वर्तमान में हम लोग कर रहे हैं जो उत्तर प्रदेश की प्रगति और संवर्दिकी दिश्य तेंतो में तुकून है हम लोगों ने प्रदेश के अंदर जो कारे युजना तैयार की इस तोरान हम लोगों ने तक्निक का भी बहत्तर इस्तमाल किया पहली बार हुआ जब प्रदेश के अंदर पेंशन प्राप्त करने वाले सरकारी करमचारियों के लिए ये पेंशन की सुविधा लागू हुई अब किसी रिटार करमचारी को अपने पेंशन के लिए भटकना नहीं पड़ेगा देश का पहला राज्य है उत्तर प्रदेश जिसने इस कारिकरम को इन सो दिनों के अंदर संपन करके प्रदेश के अंदर आधने प्रधान मंत्री जी के डिस्टल इंडिया के कारिकरम के माध्यम से कारमिकों की समस्या के समाधान का एक रास्ता निकाला इविधान लागू किया गया विधान सभा का अभी हाली में संपन सत्र इविधान के साथ संपन हुआ है और यही नहीं आजादी के अम्परित महत्सो वर्स में देश के महमहिम राष्ट पती जी का दोनों सदनों को मारिक दर्शन भी प्राप्त हुआ है यह सो दिन के अंदर ही यह सभी कारिकरम प्रदेश के अंदर संपन हुए है हम सब जानते हैं उत्तर प्रदेश 2017 के पहले परिबारवाद जातिवाद प्रस्टाचार तंगों और अराजकता के लिए जाना जाता था उत्तर प्रदेश के अंदर एक बड़ी अजीब सी स्थिती थी पैचान का संकर्ट उत्तर प्रदेश के सामने 2017 के पहले था केंडर सरकार की योजनाओं को 2014 के बाद अनेक लोग कल्यां कारी गरीब कल्यां कारी योजनाओं को केंडर सरकार ने लागू किया लेकिन राज्य सरकार की च्छा सक्ती उन्हें लागू करने की नहीं दिखती थी लेकिन पिछले पांच वर्स के अंदर प्रदेश के अंदर कानून विवस्ता की बहतर इस्तिती को जो हम लोगों ने बिगत पांच वर्स के अंदर प्रदेश के अंदर कानून का राज अस्तापित हो इस दिसा में जो प्रियास किये देश के अंदर उसका एक विश्वास की रुप में बदला उत्तर प्रदेश के प्रसेप्शन के बारे में आम जन मानस के मन में एक विश्वास पैदा हुआ उत्तर प्रदेश के बारे में लोगों की धाणाएं बदली और उसका पैणाम था कि यहां पे निवेस की अनेक संभावनाओं ने आगे वड़ करके प्रदेश के विकास को एक नई उचाईयां देना भी प्रारंब किया निवेस किन संभावनाओं ने प्रदेश में रोजगार के सरजन की संभावनाओं को भी आगे वड़ाया अपराद और अपराधियों के प्रति जीरो टॉल्नेंस की सरकार की नीती प्रभावी ढंग से प्रदेश के अंदर किव्याने थुई और इन सौ दिनों में भी प्रदेश के अंदर हमारी सरकार ने 844 करूर उपे की माफियाओं की और पेशेवर अपराधियों की संपत्ति को जब्त करके अपनी उस प्रतिबदता को एक बार फिर से सब के सामने प्रस्तुत किया है अगर मैं देखूं तो अब तक 2017 से अब तक 2925 करूर उपे की अवैद संपत्तियां हम लोगों ने प्रदेश के अंदर माफियाओं से जब्त की है यही नहीं यह पहली बार हुआ है कि जब पुलिस के संप्रक्षण में कहीं भी कोई गलत कारे नहीं बलकि अवैद पार्किंग अटाए गए टैक्सी स्टेंड अटाए गए उन्हें बिवस्तित सुरूप नगर निकायों के साथ मिल करके भी प्रदान किया गया और आज लगभग प्रदेश के अंदर 68,700 से थिक अथिकर्मन अस्तल जो सडकों पर अथिकर्मन बनाये गए थे आवागमन को बाधित करके के जाते थे उनको हटाया गया 76,000 से थिक अवैद पार्किंग अस्तल भी मुक्त किये गए और वहाँ पर पार्किंग की सुविधा प्रदेश वास्यों को प्राप्त हो रही है और ये पहली बार हुआ कि धर्मस्तलों से माईक हड़ जाएं और अनावस्यक सोर गुल से लोगों को मुक्ती मिले एक लाख बीस हजार से धिक ऐसे माईक थे जो या तो हटाएं गया या फिर उनके वैलियूम को कम किया गया और ये बिना किसी होह अल्ला के सुतस्पूर्थ भाव के साथ ये जन विश्वास का ही प्रतीक है कि समाज के प्रतीक तपके ने सरकार के इस कारिका पूरा समर्थन किया और सरकार को अपना पूरा सयोग देने के साथ साथ इस कारिक्रम में बढ़ चड़ करके भाग भी लिया प्रदेश सरकार के ही इन कारिक्रमों की आगे वढ़ाने का पेड़ाम है कि आज सडकों पर कोई भी सरजनिक कारिक्रम नहीं होते कोई भी इस प्रकार के कारिक्रम नहीं जिसमें चायवह अलविदा की नमाज सडकों पर नहीं होगे बलकि जहां धर्मस्थल में तै है वहीं होगी इत के कारिक्रम राम नोमी के कारिक्रम अन्य कोई भी कारिक्रम कहीं भी किसी सडक पर प्रदर्शन के वे माध्यम नहीं बने बड़ी सालिंता के साथ सांतिपूर्ण तरीके के साथ इस सभी कारिक्रम प्रदेश के अंदर संपन्न हुए और प्रदेश ने इन सभी कारिक्रम को आगे बढ़ाने का काम किया कि पास्कोएक्ट के अंतरकत भी प्रभावी कारवाई करते हुए महला और बालिकाओं के प्रती अपराध्यों को कोई भी अपराध करने वाले अपराध्यों को भी न केवल सजा दिलाई गई बलकि उसकी प्रभवी पैरवी करते उसे कड़गरे में भी खड़ा किया गया और यह पहली बार हो रहा है जब प्रदेस के अंदर पड़े पैमाने पर अग्नी समण केंद्र की इस्थापना करने के साथ साथ आज उत्तर प्रदेस हर तैसील में अगनी समन केंद्र की स्थापना करनी के और अग्रसर है हमारा प्रयास है कि अगले दो वर्स गेंदर हर तैसील में एक अगनी समन केंद्र की स्थापना हो सके जिससे अगनी सुरक्सा के साथ साथ लोगों को इस प्रकार की किसी भी अगनी कांड की घटना से बचाओ के बारे में भी उन्हें एक सासन के अस्तर पर सहुग मिल सके हम सब इस भी बात को जानते हैं कि बिगत पांच वर्स के अंदर प्रदेश की जीडिपी में लगभग दुगनी विर्दी हुई है अर्थ विवस्ता हमारी पहले की तुल्ना में लगभग दुगने की विर्दी हुई है और प्रतिव्यक्ति आये में भी दुगने की विर्दी प्रदेश के अंदर हुई है प्रदेश के अंदर हम लोगों ने इस दोरान प्रदेश के बजट के तैयरे को भी हमने दुगने से दिख बढ़ाया है 2016-17 में प्रदेश का बजट तीन लाग करोड का था आज वह बढ़कर के 6,15,000 करोड उपे से दिख का है और जनता के प्रती सरकार की प्रतिवदता इस बात से बताई स्वश्ट हो जाती है कि हम लोगों ने अपने पहले ही बजट में 2022 के प्रदान सभाद चुनाओं की दिख से जो भी 133 संकल्प प्रदेश के विकास के लिए और लोग कल्यान के लिए गरीब कल्यान के लिए लिये थे उनमें से पहले ही बजट में हम लोगों ने 97 संकल्पों को पहले ही बजट में लेकर के प्रदेश की जनता के प्रती और प्रदेश की विकास और संब्रदी के प्रती अपनी प्रतिवदता को भी सरकार ने बात स्वश्ट कर दिया है जो 33 संकल्प है इन्हें आगामी दो वर्स के अंदर इन्हें भी अंप्रम्बत तरीके से ले करके जनता जनारदन के सामने ले गए अपने संकल्पों को विवस्तित तरीके से उन्हें पूरा करने का काम भी करेंगे मित्रों उत्तर प्रदेश के अंदर तसकों बाद और दोगी कवातावरन भी देखने को मिला है उत्तर प्रदेश में भी निवेश हो सकता है उत्तर प्रदेश में भी उत्त्योग लग सकता है ये 2017 के पहले एक सपना था आज भी हकीकत में बदलना है सो दिन के अंदर आदने प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्शन में उनके सानिद्य में असी हजार करूर उपे से अधिकी प्रयोजनाओं को सलान्यास करने के लिए आदने प्रधान मंत्री जी ने किर्पा पुर्वक अपना समय दिया और इसी राजधानी लखनों में एक कारिक्रम हमारा संपन हुआ यही नहीं इन सो दिनों में हम लोगों ने प्रदेश के अंदर यानि यह जो असी हजार करूर उपे से धिक की परियोजनाएं लगबग 1400 से धिक परियोजनाएं इसके अंदर कबर हो रही है और प्रदेश ने पहली बार उत्तर प्रदेश डाटा सेंटर अस्थापित करने का एक हब बन रहा है हम लोगों ने प्रदेश सरकार ने इसकी अपने पॉलसी उत्तर प्रदेश डाटा सेंटर नीती भी प्रदेश के अंदर लागों की और इसमें प्रदेश को चार नए डाटा सेंटर अस्थापित करने आज डिश्टल इंडिया की युग में डाटा के अपने महत्व हैं और उस महत्व को ध्यान में रख करके चार नए डाटा सेंटर जिनकी लागत 15,950 करूर उपे सेथिक की है और जिन में लगभग 4,000 सेथिक नौजवानों को डारेक्ट प्रोचगार मिलने के संभावना है यह भी हम लोगों ने इस दोरान इसे पूरा किया इन सौ दिनों में प्रदेश के अंदर मेडिकल डिवाइस पार्क की कारेका सलान्यास भी संपन हुआ प्रदेश में पहली बार आगरा, कानपूर, गोरकपूर में प्लेटट फैक्ट्री कॉमप्लेक्स के कारेका भी उस कारेको प्रयोजना को भी हम लोगों ने शुरू किया और प्रदेश के अंदर यही नहीं हम लोगों ने अनेक ऐसे कारेक्रम किये जिसके मात्यम से न केवल और दोगी की विकास के कारेक्रम तेजी के साथ आगे बढ़ सकें बलकि इसके मात्यम से प्रदेश के अंदर रोजगार की संभावनाओं को भी एक नई उचाईयां प्रदान कर सकें उत्तर प्रदेश सरकार ने 2018 में अपने अस्थापना दिवस की आउसर पर एक जनपत एक उत्पाद की अपनी अभीनों योशना लागू की थी उससे में बहुत सारी लोग कहते थे क्या होगा आज मुझे बताते वे प्रसंदता है कि एक जनपत एक उत्पाद योशना ने प्रदेश के अंदर 21 सेक्टोरियल पॉल्सीज को लागू करने के बाद जो कारेक्रम हम लोगों ने आगे वढ़ा है आज उसके बहत्तरीन पेड़नाम हम सब के सामने हैं प्रदेश के अंदर 2016-17 में जो बेरोजगारी की दर 18 फीजदी के असपास थी आज वक्त घट करके और द्योगिक निवेश सरकार के द्वारा दी जाने वाली नौकरियां वन डिस्टिक वन प्रॉड़क्ट की अभिनो योजना विश्वकर्मा स्रम सम्मान की योजना और इन तमाम योजनाओं को प्रभावी डंग से आगे वढ़ाने का प्रदेश के अंदर अनिम्प्लाइ गया है यानि युवाओं के कल्यान के लिए सरकार के द्वारा किस प्रकार के कदम उठाए गया या भी आज और ये डाटा राज्य सरकार के अपने नहीं यह देश की प्रतिश्टित निस्पक्स संस्थाओं के हैं जिन लोगों के द्वारा क्यों इसी सेक्टर में कारे किया जाता है प्रदेश के अंदर हमारे वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट की इस अभिनों योजना ने प्रदेश को एक्सपोर्ड का एक हब भी बनाया कि इस वर्शुत्तर प्रदेश का जो एक्सपोर्ड है वहां एक लाग चपन हजार करोड उपे का है 2016-17 में यहां लगवक 80,000 करोड उपे के असपास था यानि इसने एक नई उचाईयां दी है प्रदेश के परंप्रागत उत्पात को और इसके मात्यम से रोजकार की तमाम संभावनाएं भी आगे बढ़ी प्रदेश के अंदर आधने प्रदान मंत्री जी ने ग्राउंड ब्रेकिंग सरेमनी में तीस जून तीन जून को आकर के प्रदेश के अउध्योगी क्विकास को एक नई कती प्रदान करनी में अपना अस्त्रीबात दिया 80,000 करोड उपे की लागत से जो द्योग उत्तर प्रदेश के अंदर लग रहे हैं इन में 5 लाग प्रत्यक्स रोजगार और 20 लाग अप्रत्यक्स रोजगार भी प्रदेश के अंदर प्राप्तो होगा और यही नहीं इन 100 दिनों के अंदर हमारी सरकार ने प्रदेश के अंदर 10,000 से धिक सरकारी नौक्रियां भी दी है यानि अलग अलग विभागों ने इस पर कारे किया लेकिन केवल एक विभागी ही में बात करूं तो अकेले ग्रे विभाग के मात्यम से हम लोगों ने जो 10,000 के नौक्री दिये जाने का लक्से रखा था उसे हम लोगों ने इस दोरान पूरा किया और स्वता रोजगार के साथ जोड़ने के लिए भी ब्रहत रिण मेला के मात्यम से एक लाख नप्पे हजार उद्यम को प्रदेश के अंदर हम लोगों ने 16,000 करूर उपे के रिण वित्रण के कारेकरम को आगे बढ़ाने के साथ ही पूरे वर्स भर का वे एक लक्से रखा है कि दो लाख 35,000 करूर उपे के रिण इस एक वर्स के अंदर हम प्रदेश के नौजवानों को देने का कारे करेंगे यह स्वता रोजगार के लिए MSME सेक्टर के लिए यह व्योजना हम लोगों ने प्रदेश के अंदर बैंकर्स के साथ मिल करके तयार की है और इसे हम आगे वढ़ाएंगे यही नहीं प्रदेश के अंदर प्रदेश के युवाओं को डिज्टली समर्थ और सक्सम बनाने के लिए सत्रा लाग से थिक युवाओं को टैबलेट अथवा स्मार्थ फोन बितर्ण के कारेकरम को भी सफलता पुर्वक आगे वढ़ाने में हमें सफलता प्रदेश के अंदर राश्टी और अंतराश्टी प्रतिस्परदा में जिन खिलाडियों ने पदक प्राप्त किये हैं उन्हें सीधी भरती के मात्यम से राजपत्रित पदों पर न्युक्ति करने की विवस्ता को भी इन सौ दिनों में प्रदेश सरकार ने अपना अनुमूदन दिया है और इस पर कारे प्रारम भी हो गया है प्रदेश के अंदर हम लोगों ने इस दोरान चार सो से धीक रोजगार मेले भी अस्तर लगाये हैं जिनके मात्यम से प्रदेश के अंदर नौजवानों को स्वतार रोजगार के साथ जुड़ने और उने आगे बढ़ने में भी एक प्रकार से मदद मिलेगी मित्रों ये प्रदेश के अंदर अलगलग सेक्टर के लिए सरकार के द्वारा की गई कारे योज़ना का एक छोटा सा उधरण है ये सरकार की दिशा को स्पस्ट कर देगी कि अगले पांच वर्स के अंदर सरकार किस दिशा में आगे वड़ रही है अगर आप देखेंगे सरकार के पहली कैबनेट का 2017 में हमारी पहली कैबनेट आई थी हमने किसानों के लिए उस समय रिण मोचन के एक बड़े कारेक्रम को आगे वड़ाया था 86 लाग लगो और सीमान्त किसानों के कर्च माफी के कारेक्रम को संपन्न किया था और 2022 की पहली कैबनेट हुई थी प्रदेश के 15 करोड गरीबों को प्रदेश के अंदर प्रधानमंत्री गरीब कल्यान अन्योजना के साथ-साथ राज्य सरकार के द्वारा भी फ्री रासन देने की उस प्यवस्ता को आगे वढ़ाने का निर्णे हम लोगों ने पहान गेहुं के साथ चांवल और गेहुं के साथ ही दाल तेल नमाक और अन्तोदे परिवारों को चीने भी उपलब्द करवाने की कारवाई को आगे वढ़ाया था मुझे प्रसंता है कि संकट के समय सरकार उनके साथ खड़ी है और उन्हें हर प्रकार की सुब्धा भी उपलब्द करा रही है सरकार ने इन सौ दिनों के अंदर याविन ने लिया कि प्रदेश के अंदर उज्जुला योजना के जो लाभारती है एक करोड़ 67 लाग ऐसे लाभारतियों को हम लोग प्रदेश के अंदर होली और दिपावली के अउसर पर एल पीजी का सिलिंडर फिरी में उपलब्द करवाने का कारे राज्य सरकार करेगी और यह कारे भी सफ़ता पुरवक आगे बढ़ चुका है प्रदेश के अंदर हम लोग उने इस दोरान विर्दावस्ता पिंसन धारग और निरासित महला पिंसन धारग जो भी प्रदेश के लाभारती हैं उन्मे प्रदेश के अंदर हम लोग उने जो पचे वे थे उनके लेक्शेश अभ्यान चलाए गया उन्हें पेंसन के युजना के साथ जोड़ा गया हम सब जानते हैं प्रदेश के अंदर बिर्धावस्ता पेंशन निरासित महला पेंशन दिब्यांग जन पेंशन मातर तीन सो रुपे दोहजार सोला सत्रह तक मिलती थी पहले से पांसो किया गया और सरकार गठित होने के साथ ही से एक हजार उपे करने का निर्णे भी लिया गया और उसके तहट वह पेंशन पित्रण के कारे भी तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना में एक लाख नई पालिकाओं को भी उसके साथ जोड़ा गया है अब कुल पालिकाओं की संख्या जो मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के साथ जोड़ी है यह 13,68,000 पालिकाई वरतमान में इससे लाभानित हो रही है चोड़ों का विवहा भी मुख्यमंत्री सामिक विवहा योजना के माध्यम से प्रदेश के अंदर हुआ तो प्रदेश की प्रदेश की बेटियों और बेहनों के लिए आर्थिक स्वावलंबन का जो आधार है ससक्ति करण का जो आधार है वहां प्रदेश के अंदर महला स्विम से भी स्वमों है 82,520 स्विम साहता स्वमों को रिवाल्विंग फंड यवं कॉम्मुनिटी इंवेस्मेंट सपोर्ट फंड के रूप में 400 करूड पे देने का कारे भी इन 100 दिनों में प्रदेश के अंदर किया गया मित्रों किसान अनदाता किसानों के लिए सरकार पूरी मजबूती के साथ कारे कर रही है हम लोगों ने पिछले पांच वर्स के अंदर प्रदेश के अंदर सिचाई के दायरे को लग 21 लाख हेक्टियर अत्रिक्त सिंचन की सुविधा प्रदेश के अंदर उपलब्द करवाई दसकों से लंबित पांड सागर अर्जुन सायक सर्यू नहर रास्तिय प्रयोजना इन सभी को हम लोगों ने लगबग बेड़ दरजन अधिक जो प्रयोजनाई थी इन्हें हमें प्रभावी दंग से प्रदेश के अंदर लागू किया 21 लाख हेक्टियर से दिक भोमी को सिचाई की सुविधा भी उपलब्द करवाई लगातार इस पर कारे चल रहे हैं तो से इस प्रयोजनाएं हैं उन्हें भी समयबत ढंग से पूरा करने के लिए सरकार पूरी प्रतिबत्ता के साथ कारे कर रही है और सौ दिनों के अंदर प्रदेश के अंदर 2017 मैं आने के बाद ही प्रदेश ने प्रक्यूर्मेंट पॉलसी भी प्रदेश के अंदर लेकर के आई थी जिसमें इस किसानों से सीधे खरीद और लागत का डेड़ गुना दाम उन्हें प्रदान करने का कारे भी प्रदेश के अंदर हुआ बिगत सो दिनों के अंदर प्रदेश के गन्ना किसानों का बारा हजार पांसो सेंटीस करोड उपे का गन्ना मुले का बुक्तान हुआ और अगर पिशले पांस वर्सों की हम डाटा पर ध्यान दें तो इसमें एक लाग छेयत्र हजार छेसो अर्टीस करूड उपे का अब तक गन्ना मुल्य का वुक्तान गन्ना किसानों को किया जा चुका है पिम किसान सम्मान निधी के माध्यम से प्रदेश के अंदर दो लाग पच्पन हजार किसानों को अब तक सैंतालीस हजार दो करोड पच्पन लाग किसानों को दो करोड पच्पन लाग किसानों को सैंतालीस हजार दोसो पैंसट करोड उपे हस्तान्तृत किये गए और यही नहीं आठ लाग किर्शकों को चार अजार छह सो पैंस्पीन करोड का पसली रिण भी बित्रन करने का कार्य हुआ है मित्रों ग्रामों दैसे राष्टों दै की परिकल्पना कैसे साकार हो सकती है यह भी अगर देखना हो तो आधनिय प्रधान मंत्री जी के उस विजन में जिसमें ग्रामीर्ण चेत्र में आवासिय अविलेक हर एक उस ब्यक्तिकों प्लब्द कराने का जो प्रहत कारिक्रम चला है सौ दिनों में 11 लाग ऐसे घरोनी यह ग्रामीर्ण आवासिय अविलेक प्रदेश के अंदर गाउं में बित्रित किये गए अब तक हम लोग जब से उसना चली मार्च 2020 से उसना चली थी 34 लाग परिवारों को यह सुब्धा अप्लब्द करा चुके हैं इसके साथ ही प्रदेश के अंदर ग्राम सचवाले की प्रिकलपना भी साकार हो रही है उन्हें इंटरनेट की बेहतरीन कनेक्टिविटी से जोड़ते हुए गाउं के अंदर ही बैंकिंग क्रॉस्पॉंडेंस सकी बैंकिंग सेवाएं अपलब्द करा रही हैं बित्वत सकी बित्वत बिल को जमा करने का कारे कर रही हैं और गाउं के अंदर वे सभी प्रकार की स्वविधाएं हम देने का कारे कर रहे हैं इन सौ दिनों में प्रदेश के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलमेंट के भी बहतरीन कारे हुए बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे बनकर के तयार है आधने प्रदान मंत्री जी अगले सप्ता बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का उत्गाटन भी करने जा रहे हैं गंगा एक्सप्रेस वे पर कारे तेजी के साथ आगे वढ़ा है और बल्या लिंक एक्सप्रेस वे के कारेक्रम को भी हम लोगों ने आगे वढ़ाया है लिए आदेजी प्रधान मन्तरी जी कि प्रकल्पना को जो नों ने कहा था कि हवाई चपल पहनने वाला भी हवाई चाज की यात्रा कर सकता है उत्तर प्रदेश ने साकार किया है उत्तरप्रदेश के अंदर 2017 में दो एरपोर्ट क्रियासील थे और दो आंसिक क्रियासील थे आज हमारे नो एरपोर्ट प्रदेश के अंदर क्रियासील है दस एरपोर्ट पर कारे चला है और अभी हाली में हम लोगों ने एरपोर्ट आथर्टी ओफ इंडिया के साथ जो पांच हमारे नए राज्य सरकार के द्वारा नए एरपोर्ट बनाए गए हैं यहाँ पर उसके सर्विस और मेंटेनेंस की देश से उसे संचालित करने के एक M.O.U. पर यहाँ पर हस्ताकसर हुए हैं और अगले कुछ महिनों के अंदर आजमगर्ड, अलीगर्ड, स्रावस्ति, चित्रकोट और मियोरपूर सोनभद्र के इन पांच एरपोर्ट को भी राज्य सरकार संचालित करने जा रही है जिसमें एयरपोर्ट आथर्टियों इंडिया के साथ हम कारिक्रम आगे वढ़ा रहे हैं करोना प्रदेश के अंदर इस सदी के सबसे बड़ी महमारी पूरीत्रे नियंतन में है और नियंतन में है ही प्रदेश ने विगत पांच वर्ष के अंदर दिमागी पुखार पर प्रभावी नियंतन करने में भी सबलता प्राप्त की इन सौ दिनों में दो बार संचारी रोग नियंतन के कारिक्रम आगे वढ़े और उत्तर प्रदेश को काला जार पर प्रभावी नियंतन करने का भी भारत सरकार का प्रदिश्ठित सम्मान प्राप्त हुआ प्रदेश, मलेरिया, टेंगू, दिमागी बुखार इन सब पर प्रभावी नियंतन करने के सामें तेज़्जी के साथ आगे वढ़ा है दिमागी बुखार का आप चानते हैं कि पुर्विय उत्तर प्रदेश समेट प्रदेश के 38 जनपत इससे प्रभावी थे हजारों मौते होती थी 1977 से 2017 के बीच प्रदेश के अंदर पचास हजार बच्चों की मौते क्यों इस बिमारी से हुई आज मुझे यह बताते हैं प्रसंता है कि भारत सरकार के सयोग से हम लोगों ने आज इसको प्रभावी नियंतन किया है पिचानबे भीज़ती इनसे प्लाइटिस से होने वाली मौतों पर नियंतन करने में भी राज्चे सरकार ने सफलता प्राप्त की है और हम लोगों ने वरतमान में यह सभी कारेकरम आगे बढ़ाए है तो 108 का जो रिस्पॉंस टाइम है उसको कम करने के साथ साथ उसमें कुछ नई एंबुलेंस भी स्वास्ते भी भागने उसमें जोडने का काम किया है मित्रों इस दोरान आधनिय प्रधान मंत्री जी उत्तरप्रदेश के अंदर उनका मार्ग बर्शन तो प्राप्त हुआ ही मेरा गाउं मेरी विरासत इस कारेकरम का सुभारम भी कानपूर देहात के परोग गाउं में अधनिय राष्ट पती जी की सानिध्य में यह कारेकरम भी वहां संपन्न हुआ है गाउं की प्रती प्रती एक ब्यक्ति के मन में एक लगाउं क्या भाव हो यह कारेकरम भी हम लोग प्रदेश के अंदर देजी के साथ आगे वढ़ाने का कारे कर रहे हैं और यहीं नहीं हम लोग वर्तमान में प्रदेश के अंदर जलवायू प्रिवर्तन और प्रियावरण की सुरक्सा के लिए पॉलितीन फ्री उत्तर प्रदेश 2019 से इस कारेकरम को चला रहा है यह कारेकरम सफलता पूर वक्त आगे बढ़ाई है लेकिन साथ साथ हम लोग वन महत्सो के कारेकरम के साथ भी वर्तमान में जुड़े हैं वन महत्सो का यह कारेकरम प्रदेश के अंदर कल ही हम लोगों का प्रियास है कि पचीश करोड ब्रिक्सार उपन के अपने लक्षे को प्राप्त कर सके च्छे और साथ को भी एक कारिक्रम आगे बढ़ेंगे और पंद्रा अगस्त को भी देश की आजादी का जब अम्रित महत्सो होगा तो उस आउसर पर भी हर गराम पंचायत में 75-75 पौधे लगाने के एक बड़े संकल्प के साथ राज्चय सरकार कारिकर्मों को आगे बढ़ाने का कारेबियम प्रदेश के अंदर करने जा रहे हैं कुल इस दोरान हम लोग 35 क्रोड ररखसार उपन के लक्से को लेकर के आगे बढ़े हैं मित्रों प्रदेश के अंदर विगत पांच वर्ष के सफलतम कारेकाल के उपरांत आज दूसरी पारी के सौ दिन के जो एक कारेकरम हमारे संपन होए हैं सौ दिन के इन कारेकरमों के लिए जो बाते हम लोगों ने सरकार गठन के साथ ही जो विभिन्न प्रकार के दस सेक्टर्स की प्रजेंटेशन के उपरांत जो कारेयोजना तैयार की थी सौ दिन के लिए जो लग से ते थे उस से भी आगे वढ़ करके मेरे सयोगी मंत्रियों ने उनके विभागों ने अमारे प्रसासनीक मसिन्री ने हमारे पुलिस विभाग ने सभी विभागों ने अपने अपने स्तर पर एक बेतरीन प्रियास करके उसे आगे वढ़ाने का काम किया है और मुझे विश्वास है कि छह महिने एक वर्स हम लोग केवल भाषणड बे बिश्वास नहीं करते हैं बलकि जो कहा सो किया उस लक्स को प्राप्ट करने के सामें अहरनिस प्रियास करते हैं मुझे प्रसंता है कि सौ दिन का जो लक्स था उसे हमारी सरकार ने सफलता पुर्वक प्राप्त करने में भी सफलता प्राप्त की है मैं इस उसर पर एक बार फिर से प्रदेश की जनता जनारदन की प्रती हिर्दे से उन्हें उनका विनंदन करता हूँ आभार ब्यक्त करता हूँ आधणिय प्रधान मंत्रीची ने उत्तर प्रदेश की प्रंप्रागत उत्पात, वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट से जुड़ेवे उत्पात, लोकल फोर ग्लोबल के अपने प्रतिपदता को आगे बढ़ाते वी जी सेवन की समिट में भी उत्तर प्रदेश के उत्पात को दुनिया के उन साथ में तुपूर्ण रास्ता ध्यक्सों को प्रदान करने उपहर स्वरुप भेंट किया उत्तर प्रदेश के बैस्विक यानि उत्पात को बैस्विक पैचान देने के करम में आधने प्रदान मंत्री चीका स्रीवाद है मैं इसके लिए उत्तर प्रदेश की जनता की और से उनका हिर्दे से आभार प्यक्ति करता हूँ और इस उसर पर मैं एक बार फिर से अपने पूरे मंत्री मंडलिय स्वयोग्यों के मात की ओर से आपका भी मैं हिर्दे से धन्यवाद देता हूँ कि सासन की योजना को जनता जनारतन तक पहुँचाने और उन योजनाओं को प्रभावी क्रियान्यवन करने में जो आपका सकारात्मक योगदान है इसके लिए मैं आपको भी धन्यवाद देता हूँ मैं एक बार फिर से पुरे प्रदेश वास्यों को सौ दिन के सकारेकाल की हिर्दे से बधाई और सुपकामनाई देते हूँ विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि आगामी लक्षियों को भी हमारे सभी सहयोगी समयबत डंग से प्राप्त करने में सपल होंगे बहुत बहुत धनिवाद